फ्रेंड्स, अगर आपके स्टोर रूम में 10-20 साल पुराना कोई बर्तन पड़ा हो और आपसे कहा जाए कि इसे फटाफट से मिनटों में क्लीन कर दीजिए तो आपको कैसा लगेगा? फ्रेंड्स, बिल्कुल सामान्य सी बात है, ये काम आपको बहुत ही मुश्किल लगेगा क्योंकि ऐसे बर्तनों को क्लीन करना बहुत ही मुश्किल और झंझट वाला काम होता है। लेकिन फ्रेंड्स, आज जो तरीका मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ उससे आप बिना झंझट के, बिना रगड़े, बिना घिसे फटाफट से इन बर्तनों को कर सकते हैं क्लीन। तो फ्रेंड्स, आज मैंने यहाँ पर ली है एक लोहे की कढ़ाई, काफ़ी पुरानी है और आप देख सकते हैं जंग इसके ऊपर कितनी ज़्यादा लगी हुई है। ये काफ़ी दिनों से यूजलेस रखी हुई थी फ्रेंड्स। तो यूजलेस अगर हम किसी भी चीज़ को रख देंगे तो उसकी यही हालत होती है। तो फ्रेंड्स, इसे क्लीन करने का मैं आज आपके साथ एक बहुत ही बढ़िया और ज़बरदस्त तरीका शेयर करने वाली हूं, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो फ्रेंड्स, हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें कढ़ाई को चढ़ा लेना है गैस के ऊपर और कर लेना है उसे पूरी तरह से गरम। गरम करने के बाद अब हम इसमें ठंडा पानी ऐड करेंगे तो कढ़ाई को एकदम पूरी तरह से शौक लगेगा और इसके ऊपर जितनी भी जंग लगी हुई है ना उसकी पकड़ जो है काफ़ी ढीली होगी। और इसके बाद इस पानी को हमें अच्छी तरह से कर लेना है गरम और इसमें ऐड करनी है हमें कुछ चीज़ें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सबसे पहले डाला है लगभग डेढ़ चम्मच जितना नमक। ये सादा नमक है फ्रेंड्स, जो हम खाने खाने में यूज करते हैं ना किचन में, वही। और इसके बाद दूसरी चीज़ मैंने इसमें ऐड की है वो है वाइट विनेगर। वाइट विनेगर भी हमारी क्लीनिंग को काफ़ी आसान कर देगा। और इसके बाद तीसरी चीज़ मैंने इसमें ऐड की है वॉशिंग पाउडर। एक चम्मच जितना वॉशिंग पाउडर मैंने यहाँ पर यूज किया है। और अगली चीज़ मैंने यहाँ पर ले ली है जो है सबसे खास और हमारी क्लीनिंग को करेगी सबसे ज़्यादा आसान। तो फ्रेंड्स, वो होगी इनो। तो यहाँ पर मैंने एक इनो का सैसे जो है इस पानी में डाल दिया है। फ्रेंड्स, जब भी आप कढ़ाई या किसी बर्तन में पानी डालें तो उसे थोड़ा सा ओछा रखें, यानी कि बर्तन के अंदर तक ही पानी रहना चाहिए, बाहर नहीं आना चाहिए। ये सारी चीज़ें जो हमने इसमें ऐड की है ना, इन्हीं की वजह से ये पानी थोड़ा उफनता है। तो ऐसा ना हो कि कढ़ाई तो क्लीन हो जाए लेकिन आपका गैस और आसपास का एरिया हो जाए गंदा, तो इसके लिए पानी कढ़ाई से थोड़ा सा कम रखें। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से फिर हम पानी को अच्छी तरह से उबाल लेंगे। तो उबालने से इसके अंदर जितनी भी गंदगी है ना और जितनी भी जंग वगैरह लगी है तो वो उसे क्लीन करना बहुत ही आसान हो जाएगा फ्रेंड्स, एकदम से फूल जाएगी। ये सारी चीज़ें हमारी क्लीनिंग को जो है बिल्कुल आसान बनाती है। और फ्रेंड्स, इसके बाद फिर हम जब काफ़ी आपको लगे कि दो तीन मिनट तक पानी हमारा या पाँच मिनट तक पानी हमारा अच्छी तरह से उबल लिया है, तो उसके बाद हम इसे डाल देंगे दूसरे बर्तन में। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर मैंने यहाँ पर ले लिया है स्क्रबर। और इस स्क्रबर में हम इसी पानी को हल्का हल्का लगाते हुए बिल्कुल हल्के हाथों से कढ़ाई को स्क्रब करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से तो आप देख सकते हैं कितना सारा कालापन जो है कढ़ाई से छूटता हुआ जा रहा है और हमारी कढ़ाई बिल्कुल आसानी से ही क्लीन हो जाएगी। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है एक जो दिवाली के दीपक होते हैं ना मिट्टी के, उसे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं इसे बिल्कुल हल्का हल्का सा रगड़ती जाऊंगी और हमारी कढ़ाई जो है क्लीन होती जाएगी। फ्रेंड्स, तरीका बहुत ही ज़बरदस्त है। मेरा तरीका अगर आपको अच्छा लगे और वीडियो पसंद आए और आपको लगे कि वीडियो कहीं भी आपके लिए ज़रा सा यूजफुल रहा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल कुक विद Manvi को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, सब्सक्राइब जरूर कर लें तो इससे आपकी क्लीनिंग काफ़ी आसान हो जाएगी, क्योंकि क्लीनिंग के ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती ही रहती हूँ। और कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स तरीका आपको कैसा लगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं कढ़ाई को बिल्कुल हल्का हल्का सा रगड़ती जा रही हूँ, क्योंकि हमारी कढ़ाई का जितना भी मैल और गंदगी है ना सब पूरी तरह से फूल चुका है। फ्रेंड्स, कढ़ाई क्लीनिंग का मैंने आपके साथ पहले भी एक तरीका शेयर किया है और आप लोगों को काफ़ी पसंद भी आया था, लेकिन फ्रेंड्स आज जो तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये उससे भी आसान है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं इसे हल्का हल्का सा रगड़ती जाऊंगी, बिल्कुल भी हाथों पे हमें जोर नहीं डालना है। और ये देखिए हमारी कढ़ाई जो है साफ हो जाएगी। फ्रेंड्स, ये कढ़ाई बिल्कुल नई नहीं होगी, लेकिन हाँ यूज के लायक ज़रूर हो जाएगी। बाकी जैसे जैसे हम इसे डेली में यूज करते जाएंगे तो ये कढ़ाई बिल्कुल साफ हो जाएगी। फ्रेंड्स फ्रेंड्स यूज करने के बाद ही बर्तन जो है साफ होते हैं। अगर हम इसे यूजलेस रख देंगे तो ये धीरे धीरे अपने आप फिर से इसके अंदर जो है जंग लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, कढ़ाई हो चुकी है पूरी तरह से क्लीन। तो चलिए फिर आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं ऐसे ही एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए okay friends, bye bye and take care.